जय हिंद, नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। आज भी जय हिंद, नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे अध्यापक भर्ती तृतीय श्रेणी लेवल वन व लेवल टू से जुड़ी तमाम जो भी अपडेट है या जो भी आपके क्वेश्चन कमेंट के अंदर रहते हैं उन सबके क्वेश्चनों के जवाब है वो आज इस वीडियो के अंदर मिलने वाले हैं। इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे जो भी अध्यापक जिन्होंने ज्वाइन कर लिया उनके जो डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट जो हुआ था उनको रिस्पल को लेकर जो सबसे बड़ी मांग उठ रही है उसके बारे में, साथ ही साथ वेटिंग लिस्ट के बारे में हम बात करेंगे, साथ ही साथ हम जो भी मूल पदों पे परिणाम आना उनके बारे में हम बात करेंगे, साथ ही साथ जो प्रोविजनल परिणाम रह गया उनके बारे में हम बात करेंगे, स्पोर्ट्स जो कैंडिडेट हैं उनका रिजल्ट है वो अटका हुआ था उनके बारे में हम बात करेंगे, साथ ही साथ जिनके डिस्ट्रिक्ट अलॉट हो गए थे और काउंसलिंग और ज्वाइनिंग बाकी है उनके बारे में हम बात करेंगे, परमिशन के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो जो भी अध्यापक भर्ती 2022 से जुड़ी कोई भी न्यूज़ अपडेट पाने के लिए वेट कर रहा था उन सब के लिए मैं इस वीडियो के अंदर सारे क्वेश्चनों को समाहित करके लेकर आया हूँ। तो जिसने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने के लिए आपको कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा। तो देखो, सबसे पहले हम बात करें अध्यापक भर्ती के अंदर जो भी अध्यापक जिन्होंने अपनी ड्यूटी ज्वाइन कर ली, किसी कारणवश से उनका जो डिस्ट्रिक्ट अलॉट है वो दूर हुआ अपने क्षेत्र से, खास करके जो बहनें हैं उनका। आप सबको पता है कि सबसे बड़ी दिक्कत है वो दूर जब डिस्ट्रिक्ट अलॉट होता है, जैसे जैसलमेर बाड़मेर के अंदर जो ज़्यादातर जिनकी समस्या आती है उस साइड जो डिस्ट्रिक्ट अलॉट होते हैं तो उनके अंदर जो भी बहनें होते हैं उनको सबसे बड़ी समस्या आती है रहन सहन के, के भी, और साथ ही साथ अपने परिवार का कोई सदस्य है वो रखना पड़ता है उनको। तो सबसे बड़ी बात यही है कि जो रिस्पल को लेकर आवाज़ उठाई जा रही है, रिस्पल है वो परिणाम होना चाहिए जिससे इनको राहत मिल सके। तो जो भी डिस्ट्रिक्ट अलॉट हुआ उनमें मेरिट के आधार पे, क्योंकि मेरिट के आधार पे मेरिट की अनुपालना है वो इस डिस्ट्रिक्ट अलॉट के अंदर नहीं की गई, अलग अलग तरीके से करते रहें और जिले हैं वो दूर बहुत ज़्यादा लोगों को मिले हैं, तो इसलिए अगर रिस्पल हो जाए तो बहुत बड़ी बात है। कोर्ट से, हाई कोर्ट से राहत मिली है, इस बारे में हाई कोर्ट ने आदेश दिए हैं कि मेरिट के आधार पे आप डिस्ट्रिक्ट अलॉट करो और जो भी अगर रिस्पल अगर होना बनता है तो वो रिस्पल भी किया जाए, ये सरकार को आदेश दिए हैं। तो आप सब लगातार अलग-अलग मंच पे अपनी तरफ से आवाज़ उठाते रहे, साथ ही साथ हम भी अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे कि आपके लिए इस मांग को उठाया जाए। ये तो बात होगी रिस्पल को लेकर। आप जो भी रिस्पल करवाना चाहते हैं वो मेरे से टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं और साथ ही साथ मेरे जो व्हाट्सएप चैनल है उसमें ज़्यादातर वो साथी हैं जिनका ड्यूटी ज्वाइन जिन्होंने कर ली थी और जो रिस्पल चाहते हैं तो वो आप व्हाट्सएप चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा।
तो देखो, अब उसके बाद में हम बात कर लेते हैं level 1 और लेवल 2 दोनों की वेटिंग लिस्ट के बारे में। तो वेटिंग लिस्ट निश्चित रूप से तब तक आती रहते हैं तब जब तक कि वो पोस्ट है वो भर नहीं जाए जो रह गई थी। तो प्रतीक्षा सूचियां ये बिल्कुल भी हम कह नहीं सकते, क्योंकि level 1 की तो देखो अभी तक परिणाम अटका हुआ है, कोर्ट से फैसला आया नहीं है। अब कोर्ट से फैसला क्यों नहीं आ रहा इस बारे में मैंने पता करने की कोशिश की, लेकिन कहीं से स्पेसिफिक जवाब है वो नहीं मिला है। कोर्ट इसमें देरी कर रहा है और आपको पता है कि भारतीय न्याय व्यवस्था पर किसी प्रकार का दबाव नहीं बना सकते हैं, ना ही किसी प्रकार से कोई जल्दबाजी कर सकते हैं। जिस जब भी वो फैसला देंगे, जिस हिसाब से फैसला देंगे वो हमें मंजूर करना पड़ता है। आप सब ये जानते हो, पढ़े लिखे सब लोग हो, तो इस बारे में तो ये बात है। उसके अलावा level 1 की वेटिंग लिस्ट है, प्रोविजनल लिस्ट है, वो उसके बाद में जारी होंगे और घबराने की आवश्यकता नहीं है। level 1 की वेटिंग लिस्ट निश्चित रूप से आएगी। level 1 की बात तो ये हो जाती है। उसके बाद में हम बात करें लेवल 2 की, तो लेवल 2 के अंदर आपको पता है कि कुछ विषयों के अंदर या लगभग विषयों के अंदर वेटिंग लिस्ट है वो जारी कर दी है। अब उसके बाद में क्वेश्चन आ रहे हैं कि सर और वेटिंग लिस्ट आएगी क्या, तो वेटिंग लिस्ट निश्चित रूप से और आ सकती है। और अब उसके बाद में हम बात करें लेवल 2 के अंदर मूल पदों को लेकर के सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है कि मूल पदों पे रिजल्ट जारी होगा क्या? निश्चित रूप से मूल पदों पे जारी होगा रिजल्ट, और मूल पदों पे सबका हक होगा, जो भी, अ, कट ऑफ की दौड़ में शामिल है उन सबको मूल पदों के परिणाम पर है वो मौका दिया जाएगा। कोई भी इससे बाहर नहीं है कि मैं इस कैटेगरी से हूँ तो मैं बाहर हो जाऊँगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। तो मूल पदों पे जिस प्रकार से परिणाम आएगा कैटेगरी वाइज सबका हक है वो उस पर होगा, और मूल पदों पे निश्चित रूप से परिणाम है वो जारी होगा। ये बात होगी मूल पदों की वेटिंग लिस्ट की मैंने बता दी, और जो फैसले की बात थी वो मैंने बता दी। उसके अलावा जो स्पोर्ट्स जो कैंडिडेट हैं, तो स्पोर्ट्स कैंडिडेट की बात यह है कि जैसे ही चुनाव आयोग से परमिशन मिलती है, चुनाव आयोग से परमिशन को लेकर इतनी देरी हुई है, जो कि मैंने शुरुआत में ये बात मैंने बोल दी थी कि चुनाव आयोग से परमिशन वाला मामला ये है कि सरकारें इसमें दखल देने की कोशिश नहीं करती है और बोर्ड की तरफ से केवल अप्लीकेशन दिया जाता है, तो चुनाव आयोग से परमिशन लगभग नहीं दी जाती है। अब चुनाव आयोग से परमिशन अब दे देनी चाहिए थी, क्योंकि राजस्थान के अंदर इलेक्शन है वो कंप्लीट हो गए, केवल परिणाम बाकी है, तो इस बेस पे अगर दे देते तो जो भी अभ्यर्थी उनका भला हो जाता, लेकिन अभी तक परमिशन नहीं मिली है। और परमिशन के बारे में दोबारा से मेरे ख्याल से चयन बोर्ड ने है वो एक एप्लीकेशन और डाली है, तो अगर ठीक ठाक रहा तो क्या पता मिल जाए, अन्यथा हमें इंतजार है वो करना पड़ेगा, क्योंकि अब तो समय आप कह सकते हो कि ज़्यादा से ज़्यादा 4 जून तक परिणाम आना है, तो ज़्यादा समय नहीं बचा मेरे ख्याल से। अगर वो परिणाम अगर परमिशन दें तो अभी देते तो ये कुछ स्टूडेंट के लिए राहत देने वाली बात रहती। तो ये तो परमिशन की बात है। अब बात करें हम देखो अन्य जो भी तमाम अध्यापक भर्ती से जुड़े जो भी अन्य अपडेट की मैं बात करूं तो स्पोर्ट्स की मैंने बता दिया, उसके अलावा मैंने जो प्रोविजनल है उनके बता दिया, level 1 के बारे में सभी क्वेश्चन मैंने बता दिए, कोर्ट से संबंधित जो भी था वो मैंने बता दिया। अब बारी आती है, आप बात करोगे जो इनकी ज्वाइनिंग रह गई है, तो ज्वाइनिंग आप सबको पता है कि परमिशन के बगैर नहीं हो सकती, तो जिनकी काउंसलिंग हो गई वो ज्वाइन का ज्वाइनिंग का इंतज़ार उनको करना पड़ेगा। और वो चयनित अध्यापक जिनका चयन हुआ, डिस्ट्रिक्ट अलॉट हो गया, उसके बाद में काउंसलिंग नहीं हुई, तो उनका काउंसलिंग कैलेंडर है वो शिक्षा विभाग द्वारा जारी किया जाएगा, वो भी परमिशन के बिना जारी नहीं किया जा सकता है।
तो सबसे बड़ी बात यही है कि सारी चीज़ें परमिशन पे अटकी हुई है और परमिशन को लेकर बात यह है कि चयन बोर्ड ने जो पहले परमिशन डाली थी वो खारिज हो गई थी और दोबारा से डालने की बात चल रही है। तो इस प्रकार से अगर कोई उम्मीद रहती है तो मिल सकती है, बाकी मेरे ख्याल से परमिशन है वो ये देने के मूड में नहीं होता, इलेक्शन कमीशन जो भी होता है इस हिसाब से, और इसमें सरकारें हैं वो इसमें सहयोग करती नहीं है, तो इस प्रकार से ये चीज़ें आप सबको ही भुगतनी पड़ती है। तो अन्य तमाम जो भी अपडेट है वो आती रहेंगी अपने यूट्यूब चैनल पे, लगातार अपने चैनल से जुड़े रहें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखें, टेलीग्राम ग्रुप से जरूर जुड़ें। धन्यवाद।